जान इन दुनों उन बातों पर ज्यादा है आज का भारत ambitious सपनी देखता है और मुने पूरा करने का भर्सक प्रहास भी करता है आज भारत विश्व की पांच भी सबसे बीड़ी एकोनमी है विश्व की सबसे तेजी से ग्रो करने वाली एकोनमी है और मैं पक्ता मानता हूँ कि मेरा जो तीसरा कारकाल है उसमें हम third largest एकोनमी बब का हमारा जो गोल है उसको हम achieve कर लेंगे तो कि आज हम highest ग्रो करने वाले लोग है जब दुनिया का सबसा बड़ा देश सबसे बड़ी डिमोकरसी तेजी से ग्रो करेगी तो global peace और prosperity के भी एक आश्वासन उससे प्राप्त होता है और जो आज आज आप देख भी रहे हैं टेक्नोलोजी विक्सीद भारत की आत्रा का एक एहम स्तंब है इसलिए आज हमने भारत में technological collaboration और investment के लिए अभूत पुर्वा संभावनाए खड़ी किये हैं भारती स्केल भारत की capacity भारत की capability और भारत का performance आप उसमें uniquely देखते होंगे आपने अनुभव किया होगा आज भारत के पास one of the most vibrant digital ecosystem है तीसरा सबसे बड़ा start-up ecosystem आज भारत में है और विशो का सबसे बड़ी वा talent का पूल भी भारत के पास है और आपने देखा होगा पिछले दस साल के मेरे कारकाल को और शायद इसे के कारण हमें फिर से एक बार जिनता नासिरवात दिया है और मैं मानता हूँ कि investor के लिए और कोई भी साहस करने वाले वेक्तिक लिए policy stability के बहुत ही महतोपुर्ण चीज़े होती है और आज भारत एक तो policy driven हमारा governance है लेकिन साथ साथ stable policy and predictable policy उसमें हम आग रही हैं ताकि कोई भी investor के लिए या कोई भी महाँ काम करना चाहता है उसके लिए एक assurance उससे प्राप्त होता है और उस दिशा में हम प्रैत्नसिर हैं आज की technological transformation हम रीड की हड़ी के बिना शरीक की कलपना नहीं कर सकते हैं वैसे chips के मिना कोई खारो बार चलना मुश्किल है और हम उस दिशा में दो इबास ही है कि जिस गती से दुनिया में एक विशे चला उसमें हम लेट है लेकिन हम एक बार सुरू करते हैं तो हमारी घती भी उतनी तेज होती है अब जैसे 5G में हम लेट थे लेकिन आज हम नमर एवन पर है तो ये भारत के अपनी एक विशेशता भी है, स्केल भी है, आवशेक्ता भी है तो चीप के और सेमिकंड़क्टर के दुनिया में हम जो पॉलिसी लाए हैं उसको बहुत ही स्वागत हो रहा है करीब करीब सभी इस खेतर के लोग भारत में आने के दिशा में आकर्शित हो रहे हैं और उसके लिए जो बेसिंग नीड्स की दिरुशत है उसमें हम पूरी तरह तयार हैं चाहे पॉलिसी के बात हो, बहाँ पर आवशेक्टरी इंफ्रासेक्टर के बात हो सेंटर और स्ट्रेट गवर्मेंट का एप रहर सहियोगों इन सभी चीजों में हम साथ में हैं और इसलिया सबस्वे बड़ी बात हैं डिजाइन आज भी दुनिया की बड़ी बड़ी आपकी सब की कंपनिया भी है उनकी रिसर्थ और इनोवेशन के सेंटर भारत में है सब के सब भारत के बारत के टैलेंट से आप पुरी तरह परिचित है भारत के टैलेंट पर आपका पुरा भरोसा भी है तो हम डिजाइन इन इडिया के मूड में भी और आप काफी बल दे रहे हैं ताकि हम दुनिया को कुछ नया देने के लिए सेमिकंड़क्टर में हम 15 बिलियन डॉलर का इडिशनल इन्वेस्टमेंट करने दीशा में हम आगे बढ़ रहे हैं दुनिया भर से भी जैसा मैंने कहा है इन्वेस्टमेंट आ रहा है और भारत का प्राइवेट सेक्टर भी इन दिनों में काभी इस मात्रा में निविश्ट कर रहा है हाली हुए हमने एक सेमिकोन इंडिया समीट की आपसे कोई साथी उसमें थे भी भारत के पास ग्लोबल सेमिकंडर कंड़क्टर एको सिस्टिम सप्लाई चेन में एक रिलाइबल और कडिरिवल पार्टनर बनने की पूरी-पूरी ख्षमता है आज हमारा एलेक्ट्रोनिक सेक्टर एक सो पचास बिलियन डॉलर से ज़्यादा का है हमारा एलक्षी से ट्विंटी-थर्टी में फाई हुन्डेट बिलियन डॉलर सक ले जाने का है ताकि इस सेक्टर में छे मिलियन नई जॉब्स की हम आपूर्ति कर सकते हैं इन लक्षों को पाने के लिए हम इंडेस्ट्री के साथ चितना ज़्यादा सयोग बढ़ सकता है हम उसके लिए तयार है और मैंने मेरी सिस्ट्रीम को भी प्रोएक्टिव करने के दिशा में मैं सफल रहा हूँ भारत में 500 मिलियन से ज़्यादा की वर्किंग पॉपलिशन है भारत की आउसत आयू 28 येस है और बड़ी बात यह है कि हमारा यूथ स्टेम की पढ़ाई में काफी रूची ले रहा है इवन बेटियां भी स्टेम के एजुकेशन में हमारी हाँ बेटियां भी लीड कर रही है और मुझे दियाद है कि एक देश में में वहाँ के एक बहुत बड़े नेता मुझे पूछ रहा था कि क्या आपके बच्चीयां स्टेम के इंदर रूची लेती है जब मैंनों का आकणा बताए तो उनके लिए सर्प्राइस था कि भारत के बेटिया भी उनके सारे छेत्रों में काफी कुछ कर रही है यूद का ट्रेनिंग अप्सकिलिंग ये मैं मानता हूँ कि भौती फोकस रिक्वार है कोई कि जिस प्रकार से टेक्नोलोजी में अप्ग्रेडेशन होता ही चला जा रहा है और स्किलिंग में अगर हम अप्ग्रेडेशन नहीं करते हैं तो शायर हम रुख जाएंगे तो मेरा बल उस दिशा में भी उतना ही ज़्यादा है और इंडिस्ट्री 4.0 के लिए इंडिस्ट्री रेडी वर्कफोर्स वो हम एडवांस में काम करने की दिशा में आगे बढ़ते हैं आपका अनुखव और आपकी रिक्वाइरमेंट उसके आधार पर अगर कोई हमारे पास प्रोड़क्ट मिलता है कि यह हमेश चाहिए तो हम उसके आधार पर काम आगे बढ़ा सकते हैं और बहुत तेजी से इसको हम बढ़ा सकते हैं हमारा लक्ष एक दो सालों में 85,000 टेक्निकल टेक्निशन, एंजिनियर्स एन आरेडी एक्सपर्स उनका हम निर्मान करना चाहते हैं उस प्रकार का हम इको सिस्टिम बना करके रिक्वार्मेंट अनुकूल स्किलिंग कुछ दिशा में हम बल देने का प्रहास कर रहे हैं सेमी कंडुक्टर डिजाइन ने तो 20% हिस्सेदारी भारत की है और अब सरकार ने हर सेक्टर के लिए डिजाइन इन इंडिया की मुहीम शुरू की है और हाल में ही हमने हाई एंड रिसर्च को प्रमोट करने के लिए 12 बिलियन डॉलर का रिसर्च फरंड भी बनाया है क्योंकि हम इनोवेशन पर विशेश बल देना चाहते हैं भारत में मजबूत आई पियर फेंबर्क जो आपने उलेक किया आई पियर के समद में और टेक्नोलोजी और इनोवेशन को समुरक्षित करने के दिशा में भी हमारा उतना ही बल है हमने जो नया डेटा प्रोटेक्शन लोग बनाया है उससे भी आप जैसे साथियों को मैं अब डेटा प्रोटेक्शन लोग का तो महत भाई है अब मैं डेटा पॉलिसी को लेकर भी आ रहा हूँ और मैं गवर्ननस के मोडल में डेटा गवर्ननस पर भी बल दे रहा हूँ मैं गवर्ननस में एक simultaneous पीलर खड़ा करना चाहता हूँ जो गवर्सना साथ गवर्ननस के traditional model है उसके साथ साथ एक गवर्ननस का data गवर्ननस का model यह दोनों simultaneous कैसे काम करें तो कि बदलती हुई दुनिया में ये बहुत बड़ा रोल प्ले करने वाला है और हम उस दिशा में आगे बढ़ने का प्रयास कर रहे हैं। भारत AI स्ट्राटेजी बनाने वाले सबसे पहले देशों में से एक हैं। और मैं तो जब पिछले बार यहां आया था तो वाइट आउस में चोटी सी टेक्रिकल गूप की मिटिंग थी। तो सुंदर भी थे। और उस दिन मैंने कहा था कि मेरे लिए AI का मुटलव है अमेरिका इन इंडिया। तो हम उस ताकत को और बढ़ाना चाहते हैं। और भारत ने जो टेक्नोलोजी को डेमोक्राइज करने के दिशा में जो काम किया है। वो हर प्रकार के डिवाइड को खतम करने वाला एक बहुत ही सफल प्रदोग है ऐसा हम अनुहो कर रहे हैं। भारत AI के responsible और ethical उप्योग के लिए भी प्रतिवत है। हम G20 समीट में बैठे थे। उसमें भी ethical use एक सबसे बड़ा agenda विशय था हमारा। और उसमें मैंने एक सुझाव दिया था कि जिस प्रकार से aviation किसी एक देश या एक राज्य के नियमों से नहीं चलता है। पूरा aviation sector global rules and regulations चलता है। दुनिया का छोटा देश होगा तो भी उसने अमेरिका के standard से यह aviation चलाना पड़ेगा। और अमेरिका कितना ही बड़ा देश के से कहनी हो अपनी मन मर्जे से नहीं चलेगा। उसको भी छोटे देश की पद्धिया है उसको स्विकार करना पड़ेगा। जिस प्रकार से aviation sector global governance बन चुका है बैसा ही digital हमें global governance का model ही खड़ा करना पड़ेगा। किसी एक देश का governance, rules and regulation डिजिटल वर्ल्ड के लिए चलने वाला नहीं है। और हमारे सामने model है, aviation sector एक successful model है, सब लोग उसको follow करते हैं। तो मैं G20 मैं इस विश्य को मैंने बहुत आगरत से रखा है, आगे भी मेरा यह प्रयास है। इतना ही नहीं मैंने यह भी कि जिस प्रकार से deep fake के करन लोग आज परिशान है, तो उसके सामने भी मैंने एक कहा है कि क्यों हम जब तक कि समाज तयार नहीं होता है, तब तक एक watermark हर इस प्रकार की चीज़ों पर watermark आना चाहिए, कि AI generated है, तो एक व्यक्तिव को लगेगा अब इस पर मैं भरोसा करू या न करूँ, और मैं मानता हूँ कि आप जैसे जो technology expert हैं माना उजाद कि बड़ी सेवा जरूरत नहीं पड़ेगी, तो वाटर मार्क के साथ, AI generated watermark ये, कोई भी product आएगा, अगर AI touch है, तो उकर आएगा ही, automatic आएगा, AI generated है, उसके लिए rules and negotiation काम नहीं करेंगे, technology will give a solution, और इसलिए मैं समता हूँ दिशा में भी अगर इतने सारे brains यहां है, तो आप जुरूर कुछ कुछ contribute कर सकते हैं, आज भारत तेजी से global biotech power house के रूप में उभर रहा है, और जैसा आप सब साथियों ने कहा, भारत में bio pharma research promote करने के लिए, एक fertile ecosystem है, भारत में बड़ी संख्या में scientific talent पूर तो है ही है, भारत का बड़ा और diverse gene pool भी है, भारत की विशालता और विवित्ता यह मैं समझता हूँ कि वहाँ एक बार कोई चीज पायोनियर रही है और उसमें प्रयोग हुए है तो वो दुनिया में कहीं पर भी वो लागू हो सकते, इतनी विशालता और विवित्ता वहाँ भरी affordable research की possibility भी है और affordable manufacturing और assured quality भी है बायो सिक्वर एट जो capacity gap create का होगा भारत उसे trusted और efficient तरीके से पूरा कर सकता है बायो manufacturing को boost करने के लिए हम बायो E3 policy लेकर आये हैं आपके साथ ध्यान में आया होगा पिछले सप्राई मैंने मेरी cabinet में बायो E3 की policy हम लेकर आये है और एक भावत futuristic policy हमने बनाई है बायो E3 याने बायो technology for economy, employment and environment इन तीनों चीजों को लेकर के मैंने बायो E3 policy को बल दिया है 2030 तक भारत की बायो economy बढ़कर 300 billion dollar की होने की हम संभावना देखते हैं 2025 तक भारत में 10,000 से जाज़ा बायो startups की संभावना मैं देख रहा हूँ जिसके कर आप कलपना कर सकते हैं ग्राफ लेवल पर कितने बड़े काम की संभावना इस बायो के सेक्टर में भी होने की संभावना मैं देखता हूँ हमारा लक्ष है कि health security और global challenge के solution देने में भारत leadership के रोल में हो और जिसमें आप सब कर सही योग बहुत बड़ी हमें ताकत दे सकता है भारत प्रो प्लैनेट पीपल के approach को लेकर infrastructure बना रहा है इनोवेट कर रहा है 2030 तक 500 गीगावर्ट renewable energy के target को एचिव करने लिए हम एक साथ कई स्थर पर काम कर रहे हैं और इसलिए आपके लिए manufacturer में भी अद्भूत संभावना है फ्रेंट आत्मनीर भर और ससक्त भारत की विकास यात्रा में आप सभी को में एक सहयात्री के रूप में एक सह भागिदारी के रूप में हमेशा मानता हूं देखता हूं और उस प्रकार से हमारी आत्रा भी रही है आप सबका अनुभव भी है मिज़ी भी स्वात है कि भारत और अमेरिका की tech companies मिलकर global challenges के समाधान से मैं एहम रोल निभाएगी मेरे टीम आपके जो सुझाओं मिले हैं उसको भी और आपने जो एक विश्वास व्यक्त के उसों भी हम उसको बड़ी घंबिरता से लेते हुए आवश्यक्ता के नुज़ार उसको हम follow भी करेंगे मेरे द्वार तो हमेशा खुले रहते हैं मैं हमेशा एक विध्यार्शी के तरह आप सबसे कुछ सुनता हूं सुखता भी हूं और governance मैं उसको लाने का प्रयास भी करता हूं ताकि मेरा देश भी उतना ही तेजिस आगे बड़े लेकिन मैं फिर से एक बार आप सब समय निकाल करका आए मैं आपका बहुत-बहुत आभारी हूं और मैं आपका रूदे से आभारी हूं कि आप चिंता किये और इस काम को आगे बढ़ाए हो बहुत-बहुत धनवाज जी